और गाइज कैसे हो आप लोग? iOS 17 RC 12 तारीख को एप्पल ने रिलीज़ किया था, तो इस अपडेट के अंदर नए फीचर नए चेंजेस था और इसके साथ जो अभी इसका फाइनल वर्जन कब आपको देखने मिलेगा और इस अपडेट के अंदर और नए फीचर नए चेंजेस क्या है, तो आइए इस video के अंदर एक एक करके चेकआउट करेंगे। सबसे पहले इसका जो साइज़ था 6.32 GB, चाहे मेरे आईफोन 13 के अंदर और चाहे मेरे आईफोन 14 प्रो मैक्स के अंदर, तो एक दो सौ एम बी का फ़र्क है फ़ोन के अंदर, बाकी लगभग इतना ही साइज आपको देखने मिल जाएगा। सबसे पहले इस अपडेट के अंदर जो नए फीचर नए चेंजेस है वो आपको देखने मिलता था, जैसे हैप्टिक्स साउंड और हैप्टिक्स इसके अंदर जब आते हैं तो इसके अंदर काफ़ी सारे रिंगटोन्स हैं। जैसे ये फास्ट वाला जो रिंगटोन है इसके अंदर जो है काफ़ी क्लियरिटी वाला एक नए मतलब अंदाज में इसको एप्पल ने लॉन्च किया है और iOS 16 के अंदर जो था उसके अंदर स्लाइटली अलग था, तो इसके अंदर इम्प्रूव क्या है। तो ये है iOS 17 का जो रिंगटोन है और इस जगह पे iOS 16 का रिंगटोन आप देख सकते हैं, जो दोनों के अंदर कितना फ़र्क आपको देखने मिलता है। तो ये रिंगटोन के अंदर आपको स्लाइटली इम्प्रूव देखने मिलेगा। बाकी जो ये सारे रिंगटोन है इसके अंदर काफ़ी रिंगटोन्स इसके अंदर एप्पल ने ऐड किया है, तो ये अपने आईफोन के अंदर आप इसको यूज़ कर पाएंगे, चाहे इसके अंदर टेक्स्ट मैसेज का हो, वॉइस मेल का हो, मेल का हो और बाकी कैलेंडर वगैरह, तो इसके अंदर काफ़ी नए चेंजेस आपको देखने मिल जाएगा। और ये चीज़ आपको अपने दूसरे आईफोन के अंदर भी देखने मिल जाएगा। और इसके नीचे जो हैप्टिक्स आपको देखने मिलता है, तो दोनों के अंदर ये हैप्टिक्स फीचर भी आपको देखने मिलता है। अगर आपके पास आईफोन 14 सीरीज है, आईफोन 13 सीरीज है, तो ये चीज़ आप कर पाएंगे। और आगे जाके अगर आपके पास 12 वगैरह भी होगा तो इसके अंदर जो है साइलेंट का ऑप्शन देखने मिल जाएगा, जो एक अलग से कह सकते हैं एक्शन बटन जैसे आईफोन 15 के अंदर आया, तो इस तरह का फीचर तो नहीं, लेकिन इसके अंदर जो है आपको मल्टीपल चार ऑप्शन आपको देखने मिलता है, अपने अकॉर्डिंग इसको आप सेट कर पाएंगे। तो ये नए चेंजेस तो आपको देखने मिलता है। इसके बाद जो चेंजेस आपको देखने मिलता है वो है कैमरा के अंदर, और कैमरा के अंदर जो चेंजेस मिलता है वो है अपना फ़ोटो क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी के अंदर। आप उस हिसाब से अपना फ़ोटो वीडियो आप ले सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आप जैसे होल्ड करेंगे, होल्ड करने के बाद ये तीन ऑप्शन आएगा। लेकिन अगर इस जगह पे मैं मेरे आईफोन 13 के अंदर देखूंगा तो मेरे आईफोन 13 के अंदर ये चीज़ मुझे देखने नहीं मिला है, क्योंकि ये ओनली आपको आईफोन 14 सीरीज के अंदर ही आपको देखने मिलता है। जैसे आप जाते हैं सेटिंग्स के अंदर कैमरा, कैमरा के अंदर जब फॉर्मेट के अंदर जाएंगे तो ये फीचर आपको देखने नहीं मिलेगा। ये ओनली आपको आईफोन 14 प्रो और प्रो मैक्स के अंदर ही देखने मिलता है। और इसके बाद एक नया चेंजेस आपको वीजेट के अंदर देखने मिलता है। जैसे वीजेट को होल्ड करते हैं और प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करने के बाद इस जगह पे आपको देखने मिलता है होम ऐप। तो होम ऐप्स के अंदर जैसे ही आते हैं इस जगह पे आप देख सकते हैं क्लीनर। तो क्लीनर जो है ये दिया है, अगर आपके पास होमपोड एक्सेसरीज है तो वो काम करेगा। और किस तरह से काम करेगा, मेरे पास इसका जो होम पॉड एक्सेसरीज वगैरह नहीं है तो मैं डेमोस्टिक करके आपको बता नहीं सकता। अगर आपके पास होम पॉड एक्सेसरीज है तो इस चीज़ को आप लोग ज़रूर यूज़ कीजिए और कमेंट्स में बताइए क्या इसके अंदर काम हो रहा है या नहीं। और इसके बाद जो नेक्स्ट चेंजेस आपको देखने मिलेगा वो है अपना स्टैंड बाई मोड के अंदर। स्टैंड बाई मोड के अंदर जब अपने आईफोन को आप रखेंगे और इसके बाद जब कॉल आएगा तो इस तरह का जो है पॉपअप आपके स्क्रीन के अंदर शो होगा, तो इसको आप कर पाएंगे। ये सिर्फ अपने आईफोन 14 के अंदर नहीं, अगर आपके पास दूसरा भी आईफोन है जैसे मेरे आईफोन 13 के अंदर, तो आप देख सकते हैं आईफोन 13 के अंदर भी ये सेम चीज़ आपको देखने मिल रहा है। तो ये आपको आईफोन 14 हो, आईफोन 13, अगर आप स्टैंड बाई मोड के अंदर रखेंगे तो ये फीचर को आप यूज़ कर पाएंगे। तो काफ़ी iOS 17 के अंदर नए नए फीचर है और ये RC version था, इसका फाइनल रिलीज़ आपको बहुत ही जल्द देखने मिलेगा। और इसके अंदर कुछ बग था, हो सकता है इसके अंदर आपको ये अपडेट और एक RC देखने मिले, नहीं तो डायरेक्टली इसका फाइनल वर्जन आपको देखने मिल जाएगा जो ऑफिशियली एप्पल रिलीज़ करता है। और RC जो होता है वो एक कैंडिडेट वर्जन होता है, इस ये भी एक फाइनल वर्जन की तरह ही होता है। और इसका फाइनल वर्जन आपको देखने मिलेगा आज 15 है, 16, 17, 18 को इसका फाइनल वर्जन आप लोगों को देखने मिल जाएगा। और इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। और iOS 17 final version जब अपडेट करेंगे तो उसका कुछ रिक्वायरमेंट रहता है, तो वो चीज़ मैं दूसरा video के अंदर मेंशन किया, उस video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, उस video को जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं ताकि डाउनलोड और इंस्टॉल के बाद आपके आईफोन के अंदर प्रॉब्लम ना आए। तो उम्मीद है इस video को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। अगर इस video को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा video आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट video के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.